प्यारे साध संगत जी, बड़े प्रेम से कहना जी, धन निरंकार जी। साध संगत जी, रविवार के सत्संग में पार्क में एक बहुत ही सुंदर दृश्य देखने को मिला। एंट्री गेट के पास गुलाब के दो फूल खिले थे। वो दोनों इतने सुंदर लग रहे थे कि जो भी वहां जाता था सबका ध्यान उस पर ही जा रहा था। ऐसे तो सुंदर फूल देखकर कोई भी उसे तोड़ना चाहता है, परंतु उस दिन उस दोनों फूलों को किसी ने नहीं तोड़ा। बहुतों ने उसे छुआ, प्यार किया, सेल्फी भी ली, पर किसी ने भी उन्हें अलग नहीं किया। उन फूलों को देखकर ध्यान आया कि हम सब जब किसी के शादी में जाते हैं, मंदिर में पूजा के लिए जाते हैं, तो एकदम ताजे फूल को ही भेंट करते हैं। कारण यही होता है कि उसमें खुशबू होती है, ताजगी होती है, वह आनंद और खुशी देती है। इतनी बात तो सबके समझ में आती है, पर कुछ लोग ऐसे हैं जिन्हें इतनी बात भी नहीं समझ में आती। जब साठ वर्ष में सरकार भी सर्विस से रिटायर कर देती है, जब वो किसी और काम के नहीं रहते, घर वाले भी जब बोझ समझने लगते हैं, तब वह कहते हैं कि बाकी जिंदगी भगवान को अब अर्पण कर दूंगा। इंसान कितना होशियार है, जब शरीर ना सेवा करने लायक होता है और ना सत्संग करने लायक होता है, ना ही सिमरन में ध्यान लगाता है, ऐसे समय भगवान को जीवन अर्पण करने का ध्यान आता है। साध संगत जी, दातार ने नजर दी, दिखता है सब कुछ है, पर इंसान देखकर भी आंख बंद किए जीवन बिता देता है। जीवन भी एक फूल की तरह है साध संगत जी, जो रोज मुरझा रहा है। अर्पण करना ही है तो खिले हुए फूल का ही अर्पण कर दें। मुरझाए फूल ना खुशबू देते हैं और ना ही कोई खुशी देते हैं। साध संगत जी, समय है अभी भी चेतन हो जाए, बेकार की बातों में समय व्यर्थ न गंवाएं, मन को परमेश्वर में लगाएं। यही जीवन जीने का सबसे अच्छा तरीका है। साध संगत जी, बड़े प्रेम से कहना जी, धन निरंकार जी।